Vidyut Jamwal की एक्शन फिल्मों में दर्शकों को कुछ ना कुछ नया मिलता है। अब उनकी क्रैक भी सभी एक्शन लवर्स के लिए एक सिनेमेटिक अनुभव है। फिल्म क्रैक को आदित्य दत्त ने डायरेक्ट किया है और फिल्म में ऐसे रोमांचक एलिमेंट्स हैं जो कि आपको शुरू से लेकर अंत तक बांध कर रखेंगे। फिल्म में ऐसा एक्शन दिखाया गया है जो आज से पहले किसी और फिल्म में नहीं देखा गया। फिल्म अपने पहले सीन से ही आपको थोड़ा एंगेज करती है। ट्रेन के थ्रिलिंग राइड से शुरू होती यह फिल्म जो थोड़ी देर के लिए आपको हैरान कर देती है। भाई की मौत का बदला। फिल्म की कहानी सिद्धू की है, जो एक अंडरग्राउंड एक्सट्रीम खेल प्रतियोगिता जिसका नाम मैदान है, उसमें भाग लेना चाहता है। यह प्रतियोगिता काफी खतरों से भरी होती है। इस वजह से उसका परिवार नहीं चाहता कि वह इसमें भाग ले, क्योंकि सिद्धू ने इसी प्रतियोगिता में अपने भाई को खोया होता है। इस वजह से उसके लिए इसे जीतना उसकी जिंदगी का मकसद होता है। साथ साथ वह खूब पैसे कमाकर अमीरी की जिंदगी जीना चाहता है। पोलैंड में मैदान प्रतियोगिता का आयोजन देव यानी कि अर्जुन रामपाल करता है और इस वजह से देव और सिद्धू एक दूसरे से मिलते हैं। इन दोनों का मिलना कहानी को और रोमांचक बना देता है। सिद्धू को मालूम पड़ता है कि देव की वजह से ही उसके भाई की मौत हुई थी और यह जानने के बाद वह अपने भाई की मौत का बदला और इस प्रतियोगिता को जीतने में और जुट जाता है। इस सफर में उसकी मुलाकात पैट्रिशिया नोवाक से होती है, जिसके किरदार को एमी जैक्सन ने निभाया है। इस सफर में वह सिद्धू का साथ देती है। फिल्म के अंत में देव और सिद्धू के बीच एक दौड़ होती है जो काफी खतरनाक होती है। यह रेस फिल्म का हाईलाइट है और सभी एक्शन सिनेमा के प्रेमियों का भरपूर मनोरंजन करने वाली है। हिंदी सिनेमा के लोकप्रिय एक्टर स्टार विद्युत जामवाल अभिनेता के साथ साथ निर्माता भी बन गए हैं। उनकी प्रोडक्शन की अगली फिल्म क्रैक को पहली स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म कहकर प्रचारित किया जा रहा है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि फिल्म का एक्शन कई सीक्वेंस में हिंदी सिनेमा को एक पायदान ऊपर भी ले जाता है, लेकिन फिल्म कहानी और स्क्रीन प्ले के मामले में औंधे मुंह गिर गई है और फिल्म को पूरी तरह से बोझिल अनुभव बना गई है। अंडरग्राउंड बैटल की इस कहानी में है फैमिली ड्रामा भी। मुंबई के सिद्धार्थ दीक्षित यानी सिद्धू विद्युत जामवाल की है, जिसे जान को जोखिम में डालकर स्टंट करना बहुत पसंद है और वह हर दिन खतरों से खेलता रहता है। उसका सपना यूरोप के सबसे बड़े अंडरग्राउंड स्टंट गेम प्रतिस्पर्धा मैदान जाने का है और बड़ी इनामी राशि जीतकर अपने सभी सपनों को पूरा करने का है।
मैदान प्रतिस्पर्धा का मास्टर माइंड देव अर्जुन रामपाल है। सिद्धू आखिरकार अपने सपनों की जगह पर पहुंचता है तो उसे अपने भाई निहाल की मौत के बारे में चौंकाने वाला सच पता चलता है।